आइरन मैन की तीन बिगिस्ट मिस्टेक्स जिन्हों ने उसको स्ट्रॉंगर बना दिया पॉइंट फर्स्ट आइरन मैन फर्स्ट मूवी में जब टोनी स्टाक अपना सूट पहन के एट्मोस्फियर में उपर जाता है उस टाइम पे उसका सूट जम जाता है और आउट आफ कंट्रोल हो जाता है इस मिस्टेक से सीखते वे टोनी ने अपने सूट में कोल्ड टाइटेनियम अलॉय का यूज करा जिसका फ्रीजिंग पॉइंट काफी कम था पॉइंट सेकिंड आइरन मैं 2 में विपलेश से फाइट करते समय जब टोनी को काफी देर वेट करना पड़ा था अपने सूट के लिए तो उसे इंप्रूव करते वे उसने माक 7 आर्मर बनाया जो उसके हाथ की ब्रेसलेट से कंट्रोल हो जाता था नमबर थर्ड पॉइंट में एवेंजर्स 1 की फाइनल फाइट के बाद टोनी को ये रियलाइज होता है कि एवेंजर्स शैद इनफ नहीं है इत्ती बड़ी एलियन आर्मी से लड़ने के लिए तो वो इस चीज को सुधारते वे आइरन मैन 3 के वक्त पूरी की पूरी आइरन मैन के सूट्स के आर्मी बनाता है जिनने वो आइरन लीजन बुलाता है